नमस्कार दोस्ता आप सबका स्वागत है हमारे चैनल नेक्स्ट ट्राइन स्पोर्स में बात करने वाले हैं आज होने वाले टी-20 के महा मुकाबली की जहां एक तरफ होगी इंडिया जो अपनी पिछली हार का बदला लेने के लिए उतरेगी तो दूसरी तरफ इंग्लेंड की टीम जहां एउन मॉर्गन की कप्तानी में दूसरा लगातार मैच जीतने के रादिस उतरेगी क्यूंकि वो टेस्ट सीरीज हानने के बाद T20 पर नजरे गड़ाए है जीत के लिए लेकि दोस्तों यहां पर काफी दिलचस्प हो गई जानना कि पहली हार के बाद क्या इंडि प्लेंग 11 के साथ जीत बरकरा रखना चाहेंगे दोनों टीमों के अगर टीम कॉमिनेशन में चेंज अगर हम देखेंगे तो आज हम टीम इंडिया में कोई चेंज देख सकते हैं क्यूंकि टीम इंडिया में सायद अक्सरबटे लाज ना खेले उनकी ज़ए कोई एक फास ब बैठा के किसी एक ऐसी एक ऐसे पड़ी के लाहोल वीराठ कोली या जी दोनों कर सकते हैं inhoornand Щ. सुरी हमार आदप को आप में मिड tribester कर सकता हैं करकर कर आप कर ना चाहें तो मौकत मिलिया चाहें क्युंकि सुरी हमार यादप तयार है किया जुक्त ये भी उपनिंग कर सक तो एक T20 World Cup में सबसे अगर मजबूट टीम है तो इंग्लेंड और वेस्टनी इसी टीम है जिनको आपको हराना पड़ेगा तब ही आप जाकि T20 World Cup को जीतेंगे तो आप इनके खिलाब अगर एक्सपेरिमेंट करते हो और तब जाके आप शफल होते हो तो हम कह सकते हैं कि यह टीम World Cup में फाइल में जा सकती है और वो कफ हमें दिला सकती है लेकिन यहां पर सबसे बड़ा सवाल यही रहेगा क्योंकि नटराजन की इंजरी की खबरें सामने पता होने मुखा उने मुखा एक्सपेरिमेंट की बात कर रहे हो तो हम साड़ू ठाकूर ने भी कुछ गलत नहीं कर रहा है तो इंडियन के बैस्मोर ने गलत कर रहा था पैसले मैच में तो वहां अगर कुछ चेंजिस होते है तो वह माईने रखता लेकिन अगर बॉलर में होते हैं मैरे च्शहिदे गृच रहे है जुरूत है तुच आप ये हम पने साफने ड्रो करकिर नहीं हम याज हम सेक्च एड़ी ABS को रहे है बिना कंडिशन को सब्सक्राइब मेरे अई पनी साब मेरे ये मैं अपने कंडिशन को समझें अगर आप 11 खिलाड़े को लाइसंस दे देंगे हाथ खोल लेकर तो वो मुसीबत हो सकती है क्यूंकि दूसरा चोर भी किसी को सम्हालना होता है आप कितनी बैडिंग डैथ लेकर चलें अगर आप एक साइट से अपनी विगेट नहीं सम्हालें तो आपका स्कोर ही होगा जो हमने पहले मैश में देखा था श्रेश यार ने वो तो बोली है मैंडसेट अपना बीच मैदान पर ही चेंज कर लिया और विगेट सम्हाल के खेल और दसकों भी बहुत चील लगी एक कुलहाड़ी भी लगी कि जब टीम से कोई बाहर जाएगा उनकी गर्दन पर कुलहाड़ी गिरेगी तब ही जाके कोई अंदर प्लेयर आएगा एक्स्परिमेंट करेंगा लेकिन आगके उन्हें एक ऐसा पारी फिक्स कर दिया कि आप उ आज के मुकाबले में भी हो सकता है कि ना खेलते भी दिखाए दें क्यूंकि इन तीनों पर दाव लगाना भी थोड़ा कटीन हो सकता है लेकिन अगर देखा जाए एज़ा ओपनर दवन और रहुल को अगर मोका दिया गया है तो उनको अपने आपको पुरूफ करना करते हैं तो जानते हैं कब किस परिकार से गयर बदल की बल्ले बाजिक करना है विराट कोली के बल्ले से बार बार जीरो 72 रन मनाते ही 3000 बना देंगे लेकिन उसका इंतिजार कापी लंबा होता जा रहा उसके बारे में का क्याना चाहिए विराट कोली के अगर बैटिंग के फैक्टिस करनी पड़ेगा अपने माइंड सेट को चेंज करना पड़ेगा थोड़ा पीछ पर जाके दस बॉल बीस बॉल खेले तो साही बिल्कुल तब जाके अटेक करें उसके बाद उन्हें हमें पता कि एक सॉलिड स्टम है टीम इंडिया का अगर तो तो तीम अधिक से अगर विराट कोली शुरुबात में दस बीस गेंद लेकर पांच यह बनाते हैं तो बच्चे भी बीस गेंदों पर फिफ्टी कर सकते हैं और मेरे साब से सबसे अधा प्रॉब्ल में इंडिया को आ रही है तो स्कोर देने में आ रही है जैस करते वाग विराट कोली कोई सब्सक्राइब तो आज हो सकता है कि तीन तेज गेंद बाज दिखाए थे अक्षर पटल को अराम मिल सकता है क्योंकि पिछले सीरीज से ही टेस्ट सीरीज से अच्छा करते हैं वाशिंटन सुंदर के साथ कंट्यूनी रहना चाहेंगे विराट कोली और साथ अगर इंगलेंड की बात किजाए क्योंकि दुश्मनों की बी बात कर ली जाए कि जानना बहुत जरूरी होगा क्या उनके टीम में कोई बड़ाव हो सकता है मेरे साब से कोई बदलाव नहीं हो सकता क्योंकि उनकी टीम इतनी अच्छी खेल रही है कि आप उनसमें कुछ बदलाव ही नहीं कर सकते आप किसे बठाएंगे उनमें अच्छी खेल थे उनकी बॉलिंग अटेंग दिखे थे चार पेसर उने खिलाया था और चार पेसर ने तगड़ी बॉलिंग कराया थी बिलकूल फायर कर रहे थे बैट्समें को इसा कोई भी मुका उनने इतनी लूज वल कराई नहीं कि वह जागे शॉट खेले तो मेरे साब स अगर आज भी बिराट कोहली का स्कूर दस रन से कम रहता है तो क्यों वह खुद को आराम देना चाहेंगे क्योंकि दो मुकाबले में रोह शर्मा को आराम मिला है तो कोहली भी आराम यानि के रेस्ट डिजर्व करते हैं क्योंकि बहुत ही खराब फोम चला है और टीम को ऐस अगर दुबाला से कम बैक करने की माद्दा रखते हैं अपने अंदर उनने करा भी है ऐसे जैसे टेस्ट मैच में अपने आपक करा था उज़ार 14 के बाद जब ने कहा था कि मैं एक डिप्रेशन में चले गया था मैं कुछ सोच नहीं पा रहा था मैं खेल नहीं पा रहा था ले गए हैं वहाँ पर जीत दिलाना भी काफी एहम होगा लेकिन टी ट्वंटी के वाल्ड कप मुकापले पर भी नजर होगी तो ऐसे में उन 11 खिलाड़ी जो ऐसे नगीने होंगे जो कभी भी जरुत पढ़ने पर एक्स फेक्टर यानि कि अकेले दम पर मैच जिता दे उनक दोस्तों आज का गेम प्लान किस प्रकार से विराट कूली किस माइंड सेट के साथ उतर सकते हैं आगे जाने के अपनी नेक्स्ट वीडियो में और भी इस गेम प्लान के बारे मिदानेवारा